हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ कि आप सब अच्छे होंगे, बढ़िया होंगे। तो दोस्तों आज रोटी बनाने का नया आइडिया बताने वाले हैं जिससे मिनटों में ढेरों रोटियां बना के रख देंगे। तो आज का वीडियो छोटे छोटे से tips and tricks share कर रहे हैं दोस्तों। वीडियो जरा सा भी हेल्पफुल लगे तो लाइक शेयर जरूर कीजिएगा। फर्स्ट आइडिया है आटा गूंथने को लेकर। देखिए हम लोग महिलाएं आटा गूंथते हैं रोटी बनाने के लिए, तो देखिए आटा को इस तरीके से गोल बना के नहीं रखना चाहिए, नहीं तो पितृ दोष लगता है। इस तरीके से जैसा कि पिंड जैसा गोला नहीं बना के रखना चाहिए। जब भी आटा को गूँथिए तो अंगुली के निशान इस तरीके से लगा देना चाहिए, नहीं तो गोला में पितृ दोष होता है, पिंड जैसा बन जाता है। तो इस तरीके से आटा को बनाइए, जैसा कि गूँथ रहे हैं आटा ना, तो अंगुली ज़रूर लगा दीजिए। तो आइडिया यूज़फुल लगा हो तो लाइक कीजिएगा दोस्तों। नेक्स्ट आइडिया देख लेते हैं। नेक्स्ट आइडिया यहाँ पे शॉप को लेकर आज दोस्तों हम बताने वाले हैं कि अगर हम लोग कहीं ट्रैवलिंग में जाते हैं तो क्या होता है कि हैंड वाश करना होता है, तो हम लोग सोचते हैं कि इस तरीके से साबुन तो लेके थैले में पर्स में नहीं ना जा सकते हैं, तो पेपर सॉप बनाने वाले हैं घर पे दोस्तों। ऐसे मार्केट से हम लोग पेपर सॉप खरीदते हैं जो काफ़ी पैसे खर्चा होते हैं, तो क्यों ना घर पे ही बना ले ताकि हम कहीं जा रहे हैं तो इसे पर्स में रख के या कहीं पर भी रख के ले जा सकते हैं। तो यहाँ पे थोड़ा सा साबुन को ग्रेट कर लिए हैं और ज़्यादा नहीं चाहिए, थोड़ा सा ही चाहिए। साबुन को ग्रेट कर लिए हैं। ग्रेट करने के बाद थोड़ा सा उसमें डाल दीजिए पानी और कोई भी एक पेपर ले लीजिए इस तरीके से। और इस पेपर पे हमें क्या करना है, जो हम ये ग्रेट किए हैं साबुन को, इसे अच्छे से पेपर पे लगा देना है। लगाने के बाद इसे धूप में सुखा दीजिए। तो देखिएगा बहुत ही अच्छा पेपर सॉप बन जाता है एकदम, और बहुत ही अच्छा वर्क करता है दोस्तों। एक बार ज़रूर आजमा के देखिएगा। तो देखिए पूरे पेपर में ना हम जितना भी साबुन ग्रेट किए थे सारे लगा दिए हैं। और चलिए इसे धूप में सूखने के लिए छोड़ देते हैं। और सूखने के बाद देखिए ये मेरा पेपर सॉप बहुत ही अच्छा से सूख गया है। ये मेरा बन गया है पेपर सॉप। इसे अब पीसेज में कट कर लीजिए, जितने बड़े साइज़ में चाहते हैं कटना उतने बड़े साइज़ में इस तरीके से काट लेना चाहिए। ये देखिए दोस्तों इस तरीके से हम कट लगा लिए हैं और ये बहुत सारा बन गया है। एक पेपर लेके और हाँ हैंड वाश करिएगा ना तो काफ़ी अच्छा रिजल्ट मिलेगा। ये देखिए बहुत सारा बन गया है। तो चलिए एक पेपर से आप लोगों को हम हैंड वाश करके दिखाते हैं कि अच्छा सा एकदम झाग निकलता है। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों इतना सारा बन गया है और ये जो सूखा हो गया है ना, इसे कहीं पर भी रख के ले जा सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए हम पानी ले लिए हैं, थोड़ा सा पानी इस तरीके हाथों पे लगा लीजिए और इसे इस तरीके से पेपर में को हैंड वाश कर सकते हैं। काफ़ी अच्छा चिकनाई मिलता है, देखिए झाग भी निकलता है। ये देखिए तो है ना दोस्तों कमाल का आइडिया। कहीं पर भी ट्रैवलिंग में जा रहे हैं आप कहीं पर भी ना, तो इस तरीके से पर्स में भी इसे रख के ले जा सकते हैं पेपर शॉप को। तो आइडिया यूजफुल लगा हो तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। चलिए फटाफट से देख लेते हैं नेक्स्ट टिप्स। नेक्स्ट आइडिया है दोस्तों, यहाँ पे जब भी हम लोग क्या करते हैं कि रोटी बनाते हैं तो रोटी बनाने के बाद हमें क्या होता है कि अगर थोड़ा बहुत आटा बच जाता है तो उसे हम लोग क्या करते हैं कि तो रख देते हैं ऐसे ही। तो इस तरीके से अगर फ्रीज में लगा के भी रखते हैं तो देखेंगे कि ऊपर वाला परत सा जम सूख जाता है आटा, उसका रोटी अच्छा नहीं बनता है। तो यहाँ पे दोस्तों मिनटों में इसे हम मुलायम कर सकते हैं। देखिए यहाँ पे क्या करना है कि थोड़ा सा कुकर में पानी गर्म कर लीजिए। तो यहाँ पे एक गिलास पानी हम डाल दिए हैं और गर्म कर लिए हैं पानी। और गर्म करने के बाद गैस को बंद कर दीजिए और उसके बाद ढक्कन लगा दीजिए। तो ये जो आटा सख्त जो हो जाता है ना फ्रिज में रखने से, और देखेंगे कि ऊपर ऊपर वाला ना सूख जाता है, तो तुरंत ही एकदम नरम मुलायम आटा हो जाएगा। ये देखिए थोड़ा देर के लिए हम इसे 5 मिनट के लिए ढक्कन को बंद करके गर्म पानी में छोड़ दिए हैं और ये आटा बहुत ही मुलायम हो गया है। इसकी रोटी बहुत ही अच्छी फूली फूली रोटियां बनेगी। एक बार ज़रूर ट्राई करके देखिएगा दोस्तों। आइडिया यूज़फुल लगा हो तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। नेक्स्ट टिप देख लेते हैं। नेक्स्ट आइडिया है ये देखिए बासी बची पूड़ियों को लेकर। देखिए जब रात की हमारे घर में खाना पीना बच जाता है, ये रात की पूड़ियाँ हैं, तो बच्चे ना थोड़ा सख्त हो जाता है, कड़ा हो जाता है, बासी जो हो जाता है तो खाना बच्चे पसंद नहीं करते हैं। तो यहाँ पे देखिए ईजिली हम इसे नरम बना सकते हैं, एकदम तरोताज़ा बना सकते हैं। थोड़ा सा इसमें गर्म पानी हम देखिए केरोसिन में हम इसको गर्म करेंगे, नरम बनाएंगे। केरोसिन में थोड़ा सा गर्म पानी हम डाल दिए हैं। उसके बाद टिफिन क्लियर में इस तरीके से पूड़ी को बंद कर लीजिए हैं और इसको रख देना है कम से कम 5-10 मिनट के लिए ढक्कन को केरोसिन को बंद करके। और 10 मिनट के बाद ढक्कन को खोल के और पूड़ी को निकालिएगा, एकदम नरम मिलेगा, लगेगा कि अभी का बनाया हुआ है। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों 10 मिनट हम छोड़ दिए थे। 10 मिनट के बाद इसे हम देखिए निकाल के दिखा रहे हैं। टिफिन क्लियर भी थोड़ा गर्म हो गया है क्योंकि पानी गर्म था। तो इस तरीके से देखिए आप लोगों को दिखाते हैं कि पूड़ी एकदम से नरम हो गया है, लग रहा है कि अभी का बनाया हुआ पूड़ी है। तो इस तरीके से नरम को पूड़ी को नरम करके गरम करके बच्चे को दे सकते हैं खाने के लिए, ताकि बच्चे हमारे खा पाएँ। तो कैसा लगा दोस्तों आइडिया, यूज़फुल लगा हो तो लाइक कीजिएगा। और गैस की भी खपत कम हुआ, बचत हुआ दोस्तों यहाँ पे। तो नेक्स्ट आइडिया देख लेते हैं। नेक्स्ट आइडिया है दोस्तों यहाँ पे शैम्पू को लेकर। देखिए हमारे घर में अगर हैंड वाश ख़त्म हो जाता है तो उस टाइम पे हम शैम्पू को रखते हैं किचन में ताकि हैंड वाश कर सके, क्योंकि मार्केट जाएंगे तब तो हैंड वाश खरीद के फिर से लाएंगे। तो यहाँ पे देखिए इस तरीके से एक पाउच हम रखते हैं ताकि हम अपने हैंड को वाश करें। तो इस तरीके से हम शैम्पू को रखते हैं ना तो क्या होता है कि गिर पड़ जाता है और गिरने से क्या होगा कि शैम्पू भी गिर जाएगा। तो यहाँ पे एक काम करिएगा कि क्लोथ क्लिप ले लीजिएगा दोस्तों, जो हमारे घर में जो क्लोथ क्लिप चूटा होता है, जो कपड़े छाटने वाला, उसको इस तरीके से दोनों तरफ से लगा देना है। और ये देखिए अच्छे से लगा दीजिए दोनों तरफ से और लगा के इसको इस तरीके से खड़ी कर दीजिए। तो ये क्या होगा ना कि गिरने से बचेगा, गिरेगा नहीं हमारा। तो आइडिया कैसा लगा, यूज़फुल लगा हो तो लाइक कीजिएगा।
तो दोस्तों आज का कैसा लगा, जरा सा भी यूजफुल लगा हो, काम का वीडियो लगा हो तो लाइक कीजिएगा, लाइक करने के साथ शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों रिश्तेदारों में, और न्यू है तो चैनल पे सब्सक्राइब कीजिएगा दोस्तों, ताकि मैं इसी तरीके से न्यू न्यू टिप्स वाला वीडियो आप लोगों के बीच लाते रहूँ। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।